हेलो एंड वैलकम ग्रेट अगेडिमी के ऑनलाइन पोटल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है एमडी समी यह CRM को नौवा लेक्चर है बच्चों इसमें हम लोग करने के लिए मॉडल्स का इस्तमाल किया जाता है पिछे लेक्चर में आपने बेसिक्स को पढ़ा आई होप इस सारी चीजह आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहे होंगी अगर आप लोग कहीं भी टेस्ट दे रहे हैं CRM का तो नंबर जरू शेयर कीज़े बच्चों ताकि यह हमाई एडिया लग सके कि आपकी प्रिपेशन कहां तक हुई है और कहां बाकी है ताकि आपके एक्जामिनेशन में जब कोई भी कोशन अगर CRM से आए तो आप उसे अच्छे से अटेंट कर सके इस लेक्चर में सार पिछले previous papers में CRM टूल से कोशन आया था तो इस बात बहुत जारे chances है कि model से कोशन आ सकते हैं तो एक एक पॉइंट के बारिकी से हम लोग समझेंगे कि कैसे हम लोग customer के उपर mainly देखिए जो CRM का model है जो CRM software बनाया गया है actually यह पूरा customer focus है customer को हमें कैसे acquire करके रखना है कैसे उसे retain करना है ताकि customer हमारे पस बना रहे और हमारी company की value बरकरार रहे value जो इसमें CRM models में हम लोग पढ़ेंगे जो customers ज्यादा valuable होते हैं value एक secondary point हो जाता है पर mainly हम लोग यहाँ पर क्या focus करते हैं जितने भी lectures अभी तक हमने आपको बताया है साय lectures में मैंने आपको बताया कि customer को कैसे हम लोग acquire करेंगे कैसे उनके पास जाएंगे साय डाटा को collect करेंगे उनके needs को समझेंगे उनके wants को समझेंगे उनके क्या क्या प्रिफरेंसे से किस product में वह किस टाइप के टाइप के products वह चाहते हैं क्या quality वह चाहते हैं जो services हम दे रहे हैं उससे वह संतुष्ट है कि नहीं है तो customer का हम लोग segmentation करते हैं डाटा माइनिंग में हमने देखा कि डाटा को हमने कैसे कलेक्ट किया विजुलाइज किया और डाटा डेक्शन टेक्निक में हमने डाटा को reduce करके customer को divide किया ताकि हम यह decide कर सकी कि कि किस customer को क्या में focus करना है जैसे मान लिजए अगर कोई customer हमारे पास आके हमारे shop साबुन लेके जा रहा है अगर वह निर्मा साबुन लेके जा रहा है अगर कुछ अगले महीने में हो सकता है कि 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 सी अधर कस्टमर से वह influence होके विलपाइब नहीं रहेगा और अगर हम उसे निर्मा साबून में ओफर्स दे देंगे या उसमें ओफर्स देंगे, उसे इमेल करेंगे तो क्या होगा? कि वो पोड़ट तो ले ही नहीं रहा है तो इस ओफर हमारा वेस चला गया जितना भी हमने उसको ओफर दिया सारा वेच चला गया तो यह साट अटा रहने का यह फायदा होता है कि कब कस्टमर का वांस बदल रहा है कौन सी जरूत उसकी चेंज हो रही है उसका प्रिफरेंस कैसे बदल रहा है सारी चीजों को एनलाइज करके हम एक परफेक्ट सौप्ट्वेर बनाते हैं ताकि अपने ब आपको प्रवाइड कराया जाए हमारे यह टीम का उद्देश रहता है कि आपका टाइम बच सके और कंटेंट अच्छा मिले और आप लोग एक बात का और ध्यान दीजेगा कि इस जो मॉडल में आपको बताऊंगा हर एक चीज के डिटेल में मैं नहीं जाओंगा यहां पे आपको पिछे लेक्टर को फॉलो करते हुए चलना है ताकि एक एक पॉइंट आप अच्छे समझ सकें एक एक पॉइंट को मैंने बहुत है रिटेल में पढ़ाया है जो बच्चे इसकीप कर जाते हैं उनका पॉइंट छुट जाएगा तो CRM नहीं समझ में आएगा किसी भ प्लीज आप लोग फॉलो कीजिए जो बच्चे मुझसे यह कह रहे थे कि CRM का लेक्टर लेके आईए CRM आपको पढ़ाईए तो मैंने आपको एक एक पॉइंट को पढ़ाया है तो CRM आप लोग बहुत ही अच्छे समझ जाएंगे और मॉडल्स को समझने के लिए बेशिक बहुत ही मजबूत करना है ताकि आप यह चांस अच्छे से ग्रैस्व कर सके इस चांस आपको मिस ना हो इसलिए आपको बहुत ही अच्छी से यह हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे तो देखिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं IDIC model of CRM तो बच्चों इसको समझने के लिए हम लोग बहुत ही अच्छे समझेंगे एक एक पॉइंट को आप लोग ध्यान से सुनिएगा जैसे मान लिजे अग बनाते जाएंगे वह प्रोड़क्स को इस्तमाल कर रही है लेकिन वह कंप्लेंट करेंगी एक टाइम पर हमारा फ्लो बहुत तेज चलेगा लेकिन जैसे वह कस्टमर प्रड़क्ट को इस्तमाल करेंगा तो क्या होगा कि उसमें दिकते आएंगी हमने को सर्विसेस दिया नह वह उप्रेंगी तो कमपणी ने जब इनलाइज कि Desp conservatives हम वह देख रहा है कि हम तो कस्टमर की नीट्स को संजी हूह यह रहे हैं इसको हम वह प्यूंकि जो पर दोडरे हैं कि आध कर गांव से का बिक्रा ह्याइए तो समय और हर संटार मिलें अगर हमारा पूलने खाते हैं तो हम समें मिलेंगे अगर समय दूशा पूरी होगे हम वहाँ जेकर रहेंहें अगर एपल है एक वैलियोबल ब्रांड है आप सभी जानते हैं तो एपल अगर अभी 16 Megapixel की कैमरा बना रही है और वो चार्ज भी रैम उसमें दे रही है गेमिंग एक्सपिरियंस भी अच्छा है तो अगर वह अगर कोई कस्टमर हमसे यह बोलता है कि आप उससे दो Megapixel कैमरा बनाईए और उसको सस्ता करिए तो इससे क्या होगा कंपनी की वैल्यू जो है वो घट जाएगी बच्चों तो कोई भी कंपनी जो अपनी वैल्यू बना चुकी है वो कभी यह नहीं चाहेगी कि उसका वैल्यू घटे क्योंकि मार्केट में जो कस्टमर हैं उसके इडार पर अपने पो बनाती है वेल्यू अपनी कर चुकी है तो वो कभी भी इसतरह के पोड़र जो नहीं बनाएगी क्यूंकि हर लिएक जैसा नहीं होता है तो वह उन कस्टमर को कटेगराइज करेंगी तो यह सारी जो प्रोशेस्ट यह थीतनी बी चीजे हम देख रहे है रहा है कंपनी बनाते जारी है कास्टमर को क्ष्टमर को को मतलब नहीं कि सर्वीस मिल रहा है तो ऐसे तो मैं नहीं को बनाते जारे है कना scientifically सबस्क्राइब Μार्केट ata jsad ein Pvdisen को पोरा कर दोनों कम्पनी कि बीच में नियुक्ष goo और shawn वहारा था आता है कि IDS model जो है हमारे company के और जो customer के expectation है company से उसको fulfill करने के लिए बहुत ही कारगर है तो यह जो IDIC model है यह launch किया गया था Papers and Rogers के द्वारा 1995 में जैसे मैंने आपको बताया कि कोई भी company यह नहीं चाहती है कि हम अपने brand का यह हम अपने company का value घटाए हमारी brand की image बने तो जब एक product ब्रैंड बन जाता है तो उसकी image घटाने के वज़े company बढ़ाना चाहती है तो customer तो बहुत तरह के needs काएंगे कि हमें यह चाहिए हमें ऐसा चाहिए एपल का फोन हमें सस्ते में दे दो तो वो कभी नहीं देगी company इस तरह की चीज़ें तो कभी होई नहीं सकती एक तरफ आप रेडमी देख लिजिए जो रेडमी मुबाइल अभी launch हुआ था किस तरह क तो पार्ट्स और जो वो इस्तमाल करती टेकनोलोजी भले ही कैसा हो लेकिन उसने कम दाम में जो हमारे क्योंकि हर एक परशन का जो इंकम हैं बराबर नहीं है तो जो लोवेस्ट इंकम वाले पीपल है वो भी फोन को इस्तमाल कर सके तो रेडमी जो है उन लोगों के लिए बहुत ही सटिसफाइड फोन है क्योंकि कम दाम में उसको अच्छी चीज मिल जा रही है तो वो एपल के तरफ जाएंगे नहीं अभी माल लिजे जिनका इंकम जादा है वो जो सेक्यूर्टी को प्रिफर करते हैं या अच्छी चीजों को प्रिफर करते हैं कि हमारा जो हम लोग ब्रैंड को प्रिफर करते हैं लेकिन उसको नहीं करते हैं तो बच्छों यह सारे पॉइंटस आपको समझ में आ अगए होगे कि किसी भी कंपणी को प्रोग्रेस करने के लिए एक मुकाम पर पहुचने के लिए अपनी व्लिक बनाने के लिए इसक्तम प्रक्रिशन नहीं देंगे तो क्या होगा कि आपकी company कभी भी एक valuable brand नहीं बन सकती है आप रिटेन रहे तो IDIC model जो है इसका main focus ही है बच्चों कि हम customer के expectations को fulfill करें उसकी जो उम्मीदें है company से products को लेके वो जो चाहता है वो सारी चीज़ों को हम fulfill कर सके तो जो IDIC model बनाया गया था बच्चों वो 1995 में बनाया गया था papers and Rogers के द्वारा जिसका main focus जो है main aim जो है वो customer expectations को fulfill करना और company brand या company की value को बढ़ाना था इसमें four steps होते है बच्चों I का मतलब होता है identify, D का मतलब होता है differentiate, I का मतलब होता है interaction और C का मतलब होता है customization तो ये जो है totally business को support करती है one to one interaction होता है इसमें यानि कि एक के customer के पास जाके उसके needs को समझेंगे हम क्या उसकी जरुवते हैं क्या वो चाहता है हमसे किस तरह के products को वो चारा है उसकी suggestions को लेंगे उससे feedback लेंगे ताकि अपने strategy को हम set कर सके business के लिए तो सबसे पहला जो है बच्चों वो identify है तो customers को हमे identify करना होता है इसमें हम लोग एक technique लगाते हैं drip irrigation तो drip irrigation में क्या होता है biology में आपने पढ़ा होगा drip irrigation के बारे में उसमें क्या करते हैं कि पेड को जब हम लगाते हैं छोड़ोटे पौधों को तो उसमें हम लोग एक set कर देते हैं limit कि जो पानी है एक पौधे में वो बूंद जाए और सीधा उसके जड़ों में जाए तो इससे क्या होगा कि water का wastage नहीं होगा और जड़ों तक पाने पहुच जाएगा जिससे वह growth होने में उसको help होगा तो इसी तरीके से हम customer को identify करते हैं बच्चों कि कौन सा customer हमारे लिए कितना valuable है कौन से customer हमारे लिए valuable है जो भी ह हमने आपको पढ़ाया है data mining technique हो गया या data reduction technique हो गया जिसमें हम लोग selective customers को choice करते हैं categorize कर लेते हैं उसी तरीके से यहां हम लोग identify करते हैं जैसे हमने अगर समुषे का अगर स्टॉल खोला है तो समुषे की स्टॉल में अगर कोई customer हमारे पास आया जिसे मेठी चटनी पसंद है तो हम मेठी रखेंगे कोई दही के साथ खाना चाहरा है तो हम दही भी रखेंगे तो इन सारे चीजों के हिसाब से हम customer को categorize कर लेंगे यह देखेंगे कि कितने customer जो हैं हमसे मेठी चटनी का डिमांड कर रहे हैं अगर दो ही customer कर रहे हैं तो वह सीज़े हम नहीं रखेंग ताकि customer हमारे पास retain रहे हमारे पास से कहीं और ना जाए तो इस तरीके से हम customers को identify करते हैं फिर क्या करते हैं कि customer को हम differentiate कर लेते हैं इसके अधार पे एक हो गया value के अधार पे एक हो गया needs के अधार पे तो value के अधार पे कहने का मतलब यह है कि जो customer हमारे company के लिए valuable है जैसे क जो कस्टोमर वैल्यवल कस्टोमर से जो जिसका जो में नीट्स है जो जिसका फिडबैक है। हमारे कंपनी में वैलिव अड इड कर रहा है। जब हम प्रोडेक्स को बना रहे हैं जैसे एपल का और ने बताया, मैंने आपको बताया, तो उसमेन क्या में बताया है। कि 2MP camera बना के दो हमें और फोन का रेट सस्ता करके दो तो हम वो नहीं करेंगे क्योंकि इससे क्या हो वा कि ब्रैंड की वैल्यू डिक्रीज होगी तो कोई भी कंपनी अपने ब्रैंड की वैल्यू को डिक्रीज नहीं करना चाहती है तो यह जो है यह डिमांड को कभी भी फुल प्रणा करके दें तो यह चीज़े क्या होंगी हमारे कंपनी में वैल्यू एड करेंगी और हमारे कंपनी की वैल्यू भी बढ़ेगी तो फिडबेक किसी भी कंपनी जो हम से लेती है कस्टमर से इसलिए जरूरी है ताकि कस्टमर्स जो है वह हम सटिस्फाइब हो सके और हम सथिस्फाइब करेंगे तो हम दो अभी कंपनी की कंपनी के अधार पर हमना से लाड़ी हम इनेटर्फ से करेंगे तो कि वह जानना चाहेंगे कि वह किस तरह की प्रिफ्रेंस को ले रहा है क्या उसको प्रोड़क्ट में और भी बहतरी चाहिएं किस ताइप के प्रोड़क्स उसको चाहिए अगर वह 48 Megapixel या 64 Megapixel के कैमरा को प्रिफर कर रहा है जो हमसे वह वेल्यू बढ़ेगी तो हमें इंट्रेक्ट करना बहुत जरूरी होता है बच्छों कस्टमाजेशन में क्या होता है कि हम जितने भी कस्टमर को अदेटिफाई कर लिया उसको डिफ्रेंसियेट कर लिया वैल्यू की अधार पर उनके नीर्स को समझ लिया उसके बाद उससे इं में है क्या इसका जो मेन फोकस है वो कस्टमर एक्स्टमर को फूर्फिल करना होता है तो कस्टमर को जब भी हम इडेंटिफाई करेंगे तो नीड्स वांस और प्रिफ्रेंस की हिसाब से इडेंटिफाई करेंगे कि क्या वह चाहता है कि इस तरह के उसके डिमांड है कौन से बच्चों एकदम आप लोग टेंसर नहीं लेना है निश्चिन्थ हो जाईए एक एक पॉइंट्स आप लोग को किलियर करूंगा मैं ताकि आपके एक्जाम में को भी पॉइंट छूट ना जाए इसमें आप लोग ध्यान दीजिए कि जो डिफेंसियेशन है वो वैल्यू होता है ठीक है कि कि से मौडल में इसमें बोग ने ले लेते एक होता इंफोरमेशन से स्कूर्ण करते हैं और एक हम लोग करते हैं कि information to the customer customer को हम लोग inform करेंगे relating to the process through which their needs are address this process के थूरू उसके needs को पूरा किया जाएगा तो यह दो process हम लोग यहां पर अपनाते हैं इसको आप लोग ध्यान रखिएगा चलते हम लोग एक-एक point करके समझते हैं कि चीजों को तो पहला पॉइंट जो है identify customers expectations customer की क्या उमीद है इसको हमें identify करना होता है उसके needs के हिसाब से उसकी जरुवत के हिसाब से उसकी चाह के हिसाब से और उनके preference के हिसाब से इससे क्या होगा कि जब हम products को launch करेंगे और उससे organize करने में present करने में हमें help होगा यह totally जो customer oriented model है रवीन सर ने economics में आपको 4C model बताया होगा वह भी totally जो है customer oriented है उसी तरीके से जो IDIC model हम लोग follow करते हैं बच्चों कभी company सारी company आज यह follow कर रही है अपने products के लिए ताकि customer को satisfy कर सके उसको customize कर सके ताकि वह अपनी brand value या company के value को बढ़ा सके तो IDIC model आप लोग ध्यान रखिएगा कि customer oriented program है यह model है जो कि CRM में इसका इस्तमाल किया जाता है तो customer जो feedback देगा बच्चों उससे हम लोग क्या करेंगे कि हम अपनी business के लिए एक strategy बना लेंगे जिससे हमें help होगा customer को satisfy करने में सर्विस देने में जैसे मान लेजिए नेशले जो company है नेशनल एक सर्वे कंडेक्ट किया था जिसमें उन्हेंने western countries और eastern लाउंच किया था नेश्ट कैफे और जो eastern countries है वो टी पसंद करती है कॉफी पसंद नहीं करती है तो वहां पर अगर हम कॉफी लाउंच कर देंगे तो वहां पर तो कॉफी हमारा भीके गाई नहीं तो इससे क्या कंपनी का लॉस होगा तो customer के लिए वह पॉड़ेट वहाँ करते हैं तो इन्हों ने क्या किया प्रोड़क्ट लाउंच किया कॉफी नेश्ट कैफे नाम का जो की वेस्टन कंट्री में सर्व किया जाता है वहां पर लाउंच किया गया और इस्टन कंट्री में कॉफी फ्लेवर्ड टी को लाउंच किया गया जिससे क्या हो customer को उसकी व तो मुझे उस टाइम पिजा पसंद नहीं आया पर मेरे एक दोस्त ने बोला कि चलो मैं तुम्हें तुम्हें पिजा खिलाता हूं कैसे पसंद नहीं आएगा तो उसने कैपसिकम और किया तो मुझे वह बहुत ही अच्छा लगा उसके बाद से मैंने हर वराइटी के पीजा को ढ़ा खौया तो इससे क्सटमर हमारे जुड़ गये तो यहीं तरीका होता है कि एक पौर किसी खाने की चीज को अगर हम किसी कास्टमर के मूंट उसके टेस्ट लग गया तो वह पैसल उसको हमेसा अपने डेलीटीन बना लेगा तो इसी तरीके से नेशने यहीं काम किया कि कंट्रीज में कॉफी फ्लेवर टी को लांच किया जिससे उसे कॉफी का टेस्ट पता चल जाए तब वहां पे जब वह नेस्ट केफे लांच करेगी तो वहां पे वह पॉड़क्ट चलेगा तो इसी तरीके से बच्चों आडेंटिफेकेशन बहुत ही जरूरी होता है कि कौन स की जरूते हैं क्या वह चाहता है तो ताकि हमें अपने कंपनी की वैल्यू को बढ़ाने में अपनी ब्रैंड की वैल्यू को बढ़ाने में इंप्रूब्मेंट हो सके हमें हेल्प मिल सके इसी तरीके से किसी भी बिजनस की स्टेटेजी बनाई जाती है तो अब जब हमने customer के expectations को जान लिया उसको identify कर लिया अब उसको हम differentiate करेंगे तो इसे differentiate करने का दो तरीका है बच्चों दोनों तरीके बहुत ही आसान है आप एकदम करके समय से चलिएगा पहला जो तरीका है वो है है differentiating by values value के अधार पर हम customer को differentiate करेंगे दूसरा तरीका है डिफेशेटिंग बाई नीड्स तो इन दोनों का differentiation कैसे करते हैं बच्चों इसको आप लोग समझेए बहुत ही अच्छे से पहला जो value के अधार पर हम differentiation करते हैं तो हम यह identify करने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं कि जो हमने customer को identify कि है जैसे अभी मैंने आपको example बताया कि Eastern countries में जो है वो कफी पसंद नहीं करता ह तो यह जो differentiation हम कर रहे हैं यहां पर क्या कर रहे हैं वहां पर टी पसंद है तो वहां के लोगों को क्या जुरूरत है टी की जुरूरत है वहां को कौफी की जुरूरत नहीं है तो देखिए दोनों जो product है एक टी है वहां के लिए valuable product हो गया और उसका need हो गया need भी हो गया तो उनकी जरुरत जो है वह हमेशा टी को प्रिफर करते हैं कॉफी नहीं लेते हैं तो नेसले ने दिमाग लगाया और वहां पर क्या किया कॉफी फ्लेबर टी को लाउंच कर दिया देखिए उनका दिमाग कितना काम किया ताकि उनके मुँव में कॉफी का टेस्ट लग जाए कॉफी जाधा प्रिफर करते हैं दो बाद तीन बाद चार बार वह लेते हैं जैसे यहां के हिंदुस्तान की जो लोग है लोग इंडिया में रहते हैं तो यहां के लोगों को पसंदें टी बहुत जगह आपको इस्टॉल मिल जागा जगह पे आपको नुकड़ पर भीस्ट अगर हम किसी product को launch कर रहे हैं तो क्या वो valuable product है customer के लिए अगर customer के लिए वो product valuable है तभी हमारे company का value बढ़ेगा हमारे brand का value बढ़ेगा तो यह सारे points को आप लोग अच्छे समझ गया होंगे बच्चों next point पर हम लोग चलते हैं अगला जो point है बच्चों customer interaction अब हमने identification कर लिया differentiation भी कर लिया अब हम क्या करेंगे customer से interact होंगे उनसे बातचीत करेंगे जो की one to one relationship में आता है जब हम लोग customer से interact होंगे यसे माल लिजे हमने जहां पर survey किया analysis की वहां पर हमने क्या देखा कि जो टी पसंद करने वाले हैं जब हमने coffee flavor launch कर दिया टी को अब वहां पर हम जाके customer से interact होंगे कि क्या आपको यह coffee flavor टी पसंद आया जो मैंने flavor add किया है यह कितना अच्छा लग रहा कितने percentage है वहां पर जो लोग coffee को prefer कर रहे हैं जब एक यह 90% 95% मातरा में पहुच जाएगा जो review आएगा feedback आएगा तो इसे interact करना भी बहुत जरूरी होता customer से ताकि हम उसे अपने products को अपने company के प्रोड़क्स के बारे में जान सकते हैं बच्चों यह survey बहुत ही जरूरी होता और यह survey की जाती है ताकि हम अपने company के value को बढ़ा सके तो interaction बहुत ही जरूरी होता है बच्चों जैसे feedback लिया उसके बाद अपने जो उसके company partners चेर्मेंस से सब बैठके मिल के discussion किया कि यहां के customers यह demand कर रहे हैं यहां के customers यह demand कर रहे हैं यह अपने products को बनाया तो यूनिलीबर जो है बच्चों यह कोई भी company हो चाहे यूनिलीबर हो चाहे वो नैसले हो तो जो भी marketing जब मार्केट में उतरती है company जब अपने products को launch करती है तो यह सारा survey करना होता है जो कि idea se model के दोरा की जाती है तो आज कल जो trend चला है बच्चों जो CRM हम लोग पढ़ रहे हैं जो भी CRM का हम लोग basics पढ़ें यह model देख रहे होंगे आप कितना आसान है लेकिन जो basics को पढ़ा होगा बच्चों यह बहुत ही आसानी से समझ जाएगा यह model बहुत ही जरूरी है जो बच्चों ने हमाई लेक्चर को फालो नहीं किया बच्चों प्लीज उसे फालो किजिए एक एक पॉइंट साप लोग को समझना बहुत जरूरी है तभी यह model आपको बहुत ही आसानी से समझ में भी आ जाएगा अगला पॉइंट है बच्चों लिए डिइसीट कर लिए वैल्यू की अधार पर नीड की अधार पर फिर हम चाहता है अब हम क्या करेंगे अपने परडर सो कस्टमाइज करेंगे कस्टमाइजेशन का मतलब होता है बच्चों जैसे आप लोग मान लिजे अभी ऑनलाइन स्वापिंग करते हैं जैसे मैंने पिछे लक्षे से बताया था जैसे परस्टनालिजेशन और कस्टमाइजेशन जब पढ़ाया था आपको तो वहां पर सूज का एक्जामपल लिया थ करती है ताकि कस्टमर फुली सेटिसफाइड हो जाए हमसे वह कहीं भी हमसे ना जाए हमारे पास रिटेन होके रहे ताकि हमारे कंपनी की वैल्यू बढ़े हमारी ब्रैंड की वैल्यू बढ़े तो यह मॉडल जो है बच्चों यह बहुत ही इंपोर्टेंट हो जाता आपके हमने सेमसंग का एसी लगवा लिया घर पे और सेमसंग का एसी जो है अच्छी हवा नहीं दे रहा है तो हमने फोन किया और जो है सामने सर्विस हमको नहीं मिल रही है तो हम कंपनी की बुराई करेंगे तो कंपनी की बुराई करेंगे तो क्या को वैल्यू घटे का हमारे कॉ कंपनी अपनी वैल्यू को घताना नहीं चाहती है बच्चों तो यह हमेंसा अच्छी सर्विस देगी आपको आपके रिक्वार्मेंट आपके नीड आपके वांट्स आपके प्रिफरेंस के आधार पे आपको पूरी कस्टमाजेशन देगी ताकि आप सटिस्फाइड हो जाए और उसकी कंपनी की कंपनी की वैल्यू या ब्रांड की वैल्यू को बढ़ाएं देखिए बच्चों अब हम लोग समझते हैं क्यूसी आए मॉडल आप सी आरेम तो जैसा कि पिछले मॉडल में आपने देखा आईडी आईसी मॉडल में हम कस्टमा सटिस्फेक्शन कंपनी व यह एक्तिवीटीज है उसको हम लोग कैसे मैनेज करें चाकि कस्टमर को हम लोग रिटैन रख सकतके कस्टमर को पकड़ को लोक केला के लाक backstory तभिना से अगर आपस कस्टमार नहीं होगा किस के नीट्स को फुलफिल करेंगे तो किसको सर्थेस्फाय करेंगे अपने कंपनी की value या brand value कैसे बढ़ाएंगे तो यह model जो है totally customer के activity को focus करता है customer को return रखने के लिए focus करता है और उसको पकड़के लाने के लिए यह model पुरा तयार किया गया है यह model जो है and woodcock तो यह model जो है बच्चों QCI model जो है Q का मतलब है quality तो जो भी products की quality हम देते हैं और competitive का मतलब है कि जिस market में हम launch कर रहे हैं उसका competition कैसा है उसके आधार पे हम एक index त्यार करते हैं जो की model की रूप में यहां पर दिया गया है तो QCI का मतलब हो गया quality competitive index तो इसमें आप लोग देख रहे हैं बच्चों जो भी हम लोग external environment है यहां पर सबसे पहला आप देख रहा होंगे यह बहुत ही टफ मोडल है आप लोग को लग रहा होगा लेकिन यह बहुत ही असान मोडल है एक करके मैं बहुत ही असाने से कि पॉइंट को समझाओंगा एकदम आप लोग को इसकीप नहीं करना है अगर आप इसकीप करेंगे तो एक भी पॉइंट मीच होगा तो यह मोडल नहीं समझ में आएगा एकदम आप लोग को ध्यान से पढ़ते चलना है इस्टरनल इंवार्मेंट का मतलब होता है कि जिस मार्केट में हम अपने प्रोड़क्स को लांच करने वाले हैं उस मार्केट में कैसा का influence है कैसा market है competitive market है वहां कि customer का experience कैसा है तो customer experience यहां बच्चों बहुत असाने में लिजेगा इसको आपको इसका बहुत broader meaning है यहां पर आप लोग समझ रहे होंगे customer experience का मतलब क्या होता है जो भी अभी तक हम लोग पढ़ते आ रहे हैं तो customer experience का मतलब आप लोग के यह समझ रहे होंगे कि जब हम products को इस्तमाल किये products को ले के आएं तो जब हम उसे इस्तमाल कर रहे हैं तो हम क्या experience कर रहे हैं उसका क्या feedback दे रहे हैं वह एकदम नहीं यहां पर customer experience का मतलब होता है कि जैसे माल लिजे आपने advertisement देखा होगा hair color हो गया hair removal हो गया या और भी उसको पीते ही हम किसी को भी लेके या लड़की को लेके हम विस तल्ला पर बहुत ही फुर्ती में चड़ जा रहे हैं ऐसा कभी हो सकता है क्या लेकिन वहां पर आपको एक image create किया रहा है कि उस energy drink को पीने के बाद आपके अंदर इतनी energy आजाएगी कि आप कहीं भी अच्छे से किसी भी work को कर पाएंगे या सीड़ियां बहुत तेजी चड़ जाएंगे या आपको पर्थल उठाना है कुछी मतलब ऐसा हो जाता है क्या यह मतलब फेक है लेकिन इस बनाया जाता है जैसे hair color है hair color का आपने देखा कि पहले के time में जो पहले hair colors आते थे उसको हम लगा के रखते थे तो बहुत ही time लगता था एक घंटा इंतियार करना पड़ा देड़ घंटा तब जाके color आता था अब क्या आ गया बहुत ही instant color आ गया है जैसे shampoo hair color sticks का आ गया ग आला हो जारा जिस तरह का color हम लेते हैं तो आज का जो generation है बच्चों यह बहुत ही busy है मतलब अपने काम में लोग इतना बेस्त हैं कि उनके पास time नहीं है तो यह जो product यह बनाई है company इन बातों का ध्यान रखते हुए customer की needs को समझते हुए यह products को बनाया गया है ताकि अगर ह हम नहाते हो वक्त इस product का जो हमरे पास time है उस time में ही यह काम मेरा जल्दी से हो जाए क्यों हमको इससा time नहीं देना पड़े देखा होगा अपने जो hair color का आड़ दिखाया आता है जो heroes है उसके उन्हेंने तुरंत लगाया वो तुरंत यंग दिखने लगते हैं तो इस तरी customer experience में include हो जाता है क्योंकि अगर आपने नहीं लिया है product को जिसे भी इसकी जुरत होगी जो आपके environment में external environment में है उसको आप influence कर सकते हैं तो इससे क्या है customer experience में हम calculate करते हैं तो इन डारेक्टली और डारेक्टली जो है customer experience जो है और external environment जो है वो customer experience से भी प्रभावित होता है इन दोनों जो है दुसरे पर यहां पर आप देख रहोंगे यह double arrow mark से दिखाया गया है इस जो सेंटर में है बच्चों customer management activity तो यह जितने भी बाहर से प्रोसेस दिखाया जा रहे है आपको external environment हो गया customer experience हो गया measurement हो गया analysis and planning हो गई customer propositions हो गया peoples and organizations है सबका focus एक ही होता है customer को manage करना customer की activity को manage करना उसको retain रखना और उसको पकड़के अपने पास लेके आना तो हम लोग करके समझ रहे हैं चीजों को external environment आपको समझ में आ गया कि कैसे वह customer experience को affect कर रहा है customer experience कैसे external environment को affect कर रहा है तो आप सम अच्छा सा आपका image बन गया होगा दिमाग में customer experience जो है बच्चों वो प्रड़क्ट आप किसी का लें चाहें नहीं लें पर जो उसकी ब्रैंडिंग होती है उसकी advertisement की जाती है आपके brain में एक image बना दिया जाता है तो आप उसका इस्तमाल करें चाहें नहीं करें बच्चों customer experience में वो calculate की जाती है जब इसका calculation होगा QCI मोडल में तो हम उसे उसमें लेंगे अब देखिए जब हम इन चाहिए इन चीजों को study कर लिए तो हम क्या करेंगे उसके उपर analysis करके planning करके products को बनाएंगे अपनी business की strategy को set करेंगे तो जो हम consumer propositions है यानि कि जो हम analysis customer का analysis करके उसकी planning करके जो हम products market में launch करने वाले हैं market के competition को हमने study किया customer की experience को study कि कि किस तरह का experience customer हमें दे रहा है कौन सा market में कितने types के products चल रहे हैं उनकी क्या feedback से services कैसा provide किया रहा है products की quality क्या है insights जो को study करने के बाद analyze करने के बाद जब हम अपनी planning करेंगे और जब हम अपने products को launch करेंगे तो consumer propositions में बच्चों यह products जो हम देते हैं और जो services हम देते हैं जैसे मान लेजिए किसी भी products को आप लेते हैं तो phones में जो है one year की warranty दी जाती है जो accessories है उसकी six month की दी जाती है और phone की one year की दी जाती है अगर कोई company उसको दो year का extend कर दे तो उसको जादा consumer है उसके जादा focus करेगा क्यूंकि अब उन्हें क्या किया कि पहले तो हमें one year का ही warranty मिल रहा था और जो accessories है उसके six month का मिल रहा था लेकिन अब अगर कोई company अगर launch करती है और उसमें दो साल की warranty को बढ़ा के देती है तो consumer क क्या करेगा उसके तरह भाग जाएगा तो यही चीज जो हम देते हैं अपने consumer को यह आ जाता है consumer propositions में और measurement क्या होता है बच्चों जो भी feedbacks या जो भी हम process अपना चला रहे हैं यह consumers को जो study कर रहे हैं जो उनकी feedbacks and experiences हैं उसके जो भी हम मेजर करते हैं जो हमारे company को value add कर रह रहे हैं जो हमारे employees हैं इस पर सारा work कर रहा है इसको हम लोग मैजर करते हैं quality measurement करते हैं इसमें हम लोग बहुत ही प्योर्ली और इसमें आप लोग देख रहे होंगे जो भी investor में खर्च होता है जैसे customer information collect किया हमने technological technical team रखा customer information को data team रखे है analyze team रखे हैं हमने process management के लिए एक अलग से team बना के रखा है तो इन infrastructure को maintain करने में जो भी मतलब cost लगता है या जो इस model में किया जाता है तो यह सारे teams के दौरा की जाती है तो यहां पर आप देख रहोंगे बच्चों इसे का questions आप QCI में किस तरह questions आ सकते हैं अगर आपके mind में आप तो समझ गया है क्या हम एक एक पॉइंट को detail में और भी समझेंगे आगे लेकिन यहां हम आपको brief discussion introduction दे रहे हैं कि QCI में है क्या quality competitive index यहां पर questions बच्चों राइज हो सकता है कि इसको किनह ने found किया तो मैंने आपको बताया इस तरह questions आ सकते हैं कि QCI model में external environment जो है वह किस पर dependent है तो आप यहां देख सकते हैं कि जो external environment है वह customer experience पर dependent है अगर आप से customer experience कि किस पर dependent करता है तो यहां देख सकते हैं जो customer customer experience है वह consumer करता है जो भी मेजर्मेंट हम लोग करते है उस पर डिपेंड करता है और इंडिरेक्टली पीपल्स और और इस तरह के कोस्टेंस आपको आ सकते हैं और एक चीज यहां पर आप लोग देखिए ध्यान से अनलाइजिंग अन प्लाइनिंग और यह कंजूमर जो प्रपोजिशन से मतलब अनलाइज करने के बाद प्लाइनिंग करने के बाद जो प्रॉडट्स हम कस्टमर को दे रहे हैं या जो सर्विसेस दे रहे हैं वह दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं हमने अनलाइज किया प्लाइनिंग की तभी तो प्रॉडट्स किया हमने कस्टमर के बहुत ही आसान मुडल है यह पिच्चर देखे आपको मुझकिल लेकिन अब आप लोग को धीरे धीरे आसान लग रहा होगा अरे तो बहुत ही आसान है मुझे पता ही अर्शज जो असे बता ही रहे तो आपको बहुत आसान यह आपको समझने में और इसके पॉइंट सी बहुत ही आसान है बच्चो इसका पहला कोनेंट है इसमें हम लोग क्या करते दआदा है रीप के द्वारा किया आता है रियानिकी रतेंशन इफिसेंसिंशन अपकरेंशन मतलब कस्टबर जो है बच्चों वह हमारे पास रिटेन है कितने कस्टमर रिटेन है किस दरीके से है और हम elfy किसकी पॉड़की प्रहा है इंसाफ़ का मतलब होता है बच्छों जब हम किसी नए कस्टमर उसको अट्रेट कर रहे होते हैं अपने पॉड़ाइडिस की बहुत बड़ाई करते हैं उसकी ब्रैंडिंग करते हैं करते हैं मार्केटिंग कामियन करते हैं। जो हमारे काम को आसान कर देता है जैसे कि अगर हमारे पास customer information है planning है इन सब को manage करने के लिए एक system होता है जो की information technology के दोरह की जाती है अगला point है बच्चो पीपल्स and organizations तो पीपल्स and organizations में क्या करते हम कि customer के request जो हमसे वह request किया जो भी वह feedback दे रहा है जो भी उसकी queries है जो भी उसके परिसानिया है जो भी वह problem face कर रहा है और जो उनके concerns है इन सारी चीज़ों को manage करते है इसको अपने पास रखके externally यह manage किया जाता है एक team होता है जो इन सारी चीज़ों को manage करता है ताकि हम customer को queries को resolve कर सके उसको अच्छे से properly organize कर सके कि किस customer का क्या उसका needs है क्या उसकी प्रॉबलम है किस customer को क्या problem आ रहा है तो यह पिपल से और जाता है process management क्या हो गया बच्चों जो भी process हम लोग follow कर रहे है इन सारी चीज़ों को करने में customer के experience को समझने में उनको manage करने में customers को पगड़ के लाने में प्राने customers को retain करने में तो यह process management जो है यह market किया जाता है बच्चों जो भी marketing हम करते हैं जो भी sales करती है यह सारी चीज़ों को support करता है और हमें इससे क्या होता है जो भी हमारे अंदर कमिया है जो भी हमारे अंदर कमिया है उसको उससे बाहर निकलन में उसको सुधारने में help करता है तो प्रोसेस मनेजमेंट बहुत जरूरी है ताकि हम से कहीं भी किसी भी स्टेज पर गलती ना हो जाए जिसके वज़र से हमें बहुत ही कि नुक्सान जहलना पड़े तो यह प्रोसेस मनेजमेंट हम करते हैं किसी भी चीज को करने के लिए प्रोसेस मनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग हो जाता है ताकि हम अपने गलतियों को अपने सौट कमिंग को इंप्रूब कर सके में अगला पॉइंट बचो तो कि भी लेबल ओपर्फेमेंट जैसे मांनूजीं हम कंश्टमर थे यह तो हमारा कंश्टमर का एक्स्टमर का एक्सप्रियंस घिस तरीके करहें कि हम उसको क्षाक्त screens कर रहें तो जिस तरीके के हमके प्रोसेस से गुजर पड़ रहा है जो तने लेबल के हम सका प्रोसेस मेंस द डिमांड उसका बढ़ रहा है कि घट रहा है या उसके अंदर कुछ कमी तो नहीं है जो कस्टमर है वो कुछ प्रॉब्लम तो नहीं उनको हो रहा है अच्छा उनको मतलब experience है कि नहीं है तो जो हमने sales team या problem solving team जो है services team जो हमने मार्केट में रखी हुई है वो सब्सक्राइब कर रहे हैं कि नहीं तो इन चीजों का माप दंड हमें करना होता है मैजर करना होता है तो यह इस मॉडल में आ जाता है अगला जो पॉइंट है अच्छो customer experience तो मैंने आपको बताया कि यह external environment पर डिपेंड करता है इसका बहुत ही हम अपने पास अच्छे ऑफर देंगे ताकि हमारे पास रिटेन रहे तो जितने भी स्यार्म के प्रोसेसे से customer experience यह उसको करने में help करता है तो customer experience ज़रूरी नहीं है कि वह products को इस्तमाल करने के बाद ही उसको हम अपने में जोड़ें वह जो customer experience है अगर हम किसी चीज़ का branding य जोड़ेंगे इस क्योंकि आप उससे external environment जो है और भी जो customers है उसको आप affect कर सकते हैं इस वज़े से customer experience को हम experience उसमें जोड़ लेंगे जो भी हम customers होंगे वो product का इस्तमाल करें चाहें ना करें अगला point जो है बच्छो customer management activity तो customer management activity तो main focus है इस model का जितने भी हमने processes पढ़े analysis हो गया and planning हो गया consumer positions हो गया measuring the effect हो गया people and organizations हो गया customer experience हो गया external environment हो गया यह सारे जो points है बच्छो किसी भी customer को arrange करने के लिए manage करने के लिए या customer को पकड़ के लाने के लिए नए customer को अपने से जोडने के लिए और जो हमारे पास customer पहले से मौजूद है उनको retain रखने के लिए यह सारे process का main core क्या है consumer management activity customer management activity कह लिए या फिर तो यह जो है यह सबसे main part है इस model का इसका आप लोग एकदम ध्यान रखिएगा एक्जाम में questions कहीं से भी आ सकते हैं बच्चों एक एक पॉइंट को आप लोग एकदम ध्यान से याद रखना है ताकि आप कहीं भी गलती ना करें अच्छे से आप लोग एक्जाम में score करिए यह मेरा उद्देश है इसलिए हम कम टाइम में आपके लिए अच्छा content लेके आ रहे हैं तो qci model यहाँ पर क्या हमने बताया आपको कि इसका main core यानि की main focus क्या है customer management activity जितने भी प्रोसेस हम पढ़ें अभी तक सारा प्रोसेस इसी के लिए की जाता है अब हम लोग जानते है value chain model अब CRM क्या होता है जैसे कि हमने देखा कि IDIC model अब CRM में main focus करते हैं हम लोग customer expectations के और अपने company की value को बढ़ाने के लिए और brand की value को बढ़ाने के लिए और QCI model में हम लोग का main focus होता है customer क्यों पकड़ के लाने के लिए और customer को हम लोग कैसे return रखे जाने की customer management activity पे full focus होता है QCI model में उसी तरीके से value chain model में हमारा main focus होता है customer पे इसमें हम लोग secondary factor भी देखते हैं याने की क्या company में profit हो रहा है लेकिन वो हमारा main focus नहीं होता है main focus यहाँ पे भी customer पे किया जाता है जो कि हमारा primary stage है दो stages है इसमें primary stage जिसको support करने के लिए supporting conditions है याने की secondary stage जो influence करेगा primary stage को तो primary stage जो है बच्चों इसमें हम लोग क्या करते हैं main focus customer पे करते हैं यह जो है Francis बटल के दोरह double up किया गया था 2004 में यह क्या करती है mainly जो internal process होते हैं किसी भी organizations के और जो external process होते हैं जैसे कि internal process क्या हो गया manufacturing unit हो गया analyzing team हो गया sales team हो गया customer के उपर जो analyze किया उसके उपर study करने के बाद जो हम planning करते हैं strategy बनाते हैं और जो हमारी manufacturing unit हो गई जो हमारी delivery unit हो गई, जो stops हो गई हमारे, जो इस पर work कर रहे हैं, तो जो internally work company में किया जाता है, इन सारी चीजों को और जो external factors हो गई है, जो हमारा customer experience है, जो service हम दे रहे हैं, जो feedback हमारे company को दे रहा है, जो products हम मार्केट में launch कर रहे हैं, distributor तक जा रहा है, तो जो भी external activity हो रही है, और जो internal activity है, इसको integrate करके, एक product बनाती है, जो की customer के लिए valuable होता है, ताकि हम company, ताकि हमारे company को profit हो सके, तो इन सारे processes को integrate करके, हम एक valuable product को बनाते हैं, अपने consumer के लिए, जो हमारे company को profit देता है, तो इसका जो main focus होता है बच्चों, वो consumer पर किया जाता है, ये दोनों businesses को support करता है, B2B and B2C, यानि कि business to business, किसी business industry को अगर हम देते हैं, जैसे कि distributor हो गया, या directly हम consumers को देते हैं, यानि कि business to consumer, तो ये दोनों businesses को support करता है, और primary stage जो होता है बच्चों, ये 5 factors पर depend करता है, इसमें हम लोग ये देखते हैं, कि जो customer हमारे पास पहले से मौझूद है, या first time हमारे पास आया है, तो long term उसके chances क्या है, यानि कि यहाँ पर customer lifetime value निकाला जाता है, जो मैंने आपको पिछह लेचास में बताया है, कि हम hypothetically ये मान लेते हैं, कि ये हमारे पास retain रहेगा, तो ये chances को भी यहाँ पर calculate किया जाता है, second जो है बच्चों, assess a customer level of connect with the organization, मन्स customer जो है, वो organization से कितने लेबल तक connect है, मतलब किस तरीके के products को ले रहा है, किस हर्थ तक उसका percentage क्या है connection level का, हमारे company के products को वो कितना इस्तमाल कर रहा है, इन सारे चीजों का भी हम मापदंड करते हैं, third जो है बच्चों, जो भी हम network को develop करते हैं, याने कि market में हमें अपने products को चलाने के लिए, हमें suppliers चाहिए, distributor चाहिए, sales team चाहिए, तो market में इन चीजों को फिलाने के लिए, जो network हम develop करके रखे हैं, ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो, कोई परिसानी ना हो, तो उस network को develop करने के लिए भी हम यहां पर कर सकते हैं, और जो चौथा point है, create a value proposition, जो भी हम products customer को दे रहे हैं, उसका कितना value है, उस product को कितने लोग चाह रहे हैं, उसकी value क्या है, जो services हम provide कर रहे हैं, तो customer का review, feedback सारा यहां important हो जाता है, और पांचमा point है बच्चों, manage the cycle of customer management, जो भी customer को हम manage कर र अपने company में, उसके retention rate को, उसके feedback को, उसके needs को जो भी हम management कर रहे हैं, उसके cycles को भी यहां पर manage किया जाता है, तो इस जो value chain model है बच्चों, इसका main focus तो आप लोग समझ चुके होंगे, कि इसमें दो stages है, primary and secondary, तो primary stage जो है, उसको secondary stage support करता है, लेकिन primary stage जो है, main focus मारे पास customer हो होता है, हमारे पास profit आता है, पर जब हमारे पास customer ही नहीं होगा, तो profit आएगा कहां से, इसलिए हम लोग customer को इतना satisfy कर देते हैं, उसके demands को, उसके needs को इतना fulfill, इस label तक उसको service देंगे, ताकि वो हमारे पास retain रहे, और profit तो अपने आप आना ही आना है, तो वो secondary stage में आ जात customer के उपर analysis की जाती है, कि कौन सा customer कितना valuable है हमारे लिए, क्या-क्या उसके मतलब जरूरते हैं, किन चीजों को वो prefer कर रहा है, क्या वो product को ले रहा है या अगा नहीं ले रहा है, long term, short term, सारे calculations इसमें की जाते हैं, next आता है customer intimacy, ये भी इससे जुड़ा हुआ है, customer portfolio analysis के साथ म इसको हम लोग आगे चल के समझेंगे कि customer intimacy जो है, क्या होता है, अगला जो है बच्चों, network development, तो network development में जैसे मैंने आपको बताया, कि हम जब तक अपने network को develop नहीं करेंगे, तो किसी एक particular customer के पास अपना product कैसे पहुचाएंगे, तो network develop करना बहुत ही ज़रूरी है, उसको manage क करना ज़रूरी है, इसे हर चीज के लिए हमारे पास sales stream होती है, distributor हो गया, supplier हो गया, customer हो गया, market है, जिस market में हम अपना product launch कर रहे हैं, तो ये एक network के थूरू सारे चीज़ें होती है, और दूसरा जो बच्चों, value propositions development means, जो भी products हम बना रहे हैं, उसमें क्या development कर रहे हैं, ता हमारे पास customer कितने बार आ रहा है, कितने दिनों में आ रहा है, महीने में आ रहा है, सर्ता में आ रहा है, तो ये सारी management है, उनके customer की cycle है, यहाँ पे भी इसको हम manage करते हैं, ताकि customer को हम return रख सकें, और नए customer को जोड सकें, तो value chain model जो है, introduction आपको समझ में आ गया होगा बच् इसका customer के उपर किया जाता है, ताकि हम उससे value gain कर सकें, फर्स्ट पॉइंट जो है बच्चो इसमें, पहला stage है primary stage हो value chain model, तो primary stage है मैंने आपको बताया, कि totally focused हो है customer को देखी, हम इसमें return करेंगे, और acquire करेंगे, नए customer को जोड़ेंगे, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते है कि customer की analysis करते हैं, उसके profile के उपर, जैसे कि माल लेजे, उस customer को हम यहाँ पर identify करेंगे, जिसकी suggestion से हमारे business में तरक्की हो, succeed हो, तो उस customer की valuable needs और valuable suggestion को एक हम categorize कर लेंगे अपने category में, ताकि अपने business strategy को हम बना सकें, और उसके उपर analysis कर सकें, planning कर सकें, तो इस तरह की customers होंगे, उसको हम identify यहाँ पर करेंगे, तो सारी जो customer है, उसके उपर analysis बहुत जरूरी होता है बच्चों, ताकि हम अपने company की value या उसकी brand की value खटने ना दें, उसको बरकरार रखें, तो इसलिए किसी भी customer का feedback बहुत जरूरी होता है, अगला जो है बच्चो network development, तो network development में हम लोग क्या कर रहे हैं बच्चों, कि extensive types of interaction होता है, between the organization and the customer, जो की एक बहुत सारे steps से गुजरता है, ताकि हम किसी भी customer से अपने relationship को manage कर सके, example के लिए आप समझ लिजिए, जैसे हमने अगर mobile order किया, कोई भी mobile जब आप order करते हैं, या किसी भी swap से जाके लेते हैं, तो swap तक पहुचने के लिए company में जब वो manufacture होता है, तो customer के demands और needs को ध्यान रखते हुए, उसके preference को ध्यान रखते हुए manufacture होता है, तो जब हमने customer portfolio की analysis क early, जब हमने अपने products के manufacturing कर लिया, तो हमें एक network develop करना होता है, तो manufacture करने के बाद, वो product जो है distributor के पास जाता है, फिर supplier के पास जाता है, फिर market में आता है, फिर हमारे पास आता है, तो और जो उसकी services दी जाती है, ताकि customer को अगर को problem हो, को भी परसानी हो, तो वो आसानी से उ हमें पकड़ने में, अपने पास return रखने में आसानी होती है, जब हम अच्छी चीज देंगे, valuable चीज देंगे customer को, अच्छी service देंगे, तभी तो वो हमारे पास return रहेगा, तभी उसकी chances है, retention की, वो हमारे पास जादा रहेगा, customer lifetime value तो calculate यहाँ पर करना ही होता है, ताकि हम एक अंदाजा लगा सके हैं, कि वो कब तक हमारे company को कितना value देगा, तो network बच्छों develop करते हैं, समझ चुके हैं आप, कि बहुत ही extensive network होता है, हर एक steps को बहुत ही बारिकी से ध्यान दिया जाता है, ताकि कहीं भी mistake ना हो, क्योंकि कहीं भी mistake होगा, तो आपको सही product नहीं मिले दिया जाता है, अगला point जो है बच्छों, value proposition development, तो value proposition development में क्या करते हैं हम लोग बच्छों, ये चार steps इसमें होते हैं, identification of resource, resource को identify करते हैं, कि कि किस तरह के resource हम दे रहे हैं, उसके बाद उसमें हम क्या-क्या development कर सकते हैं, development of sources, and development of products and services, मतलब जो भी products हम market में launch किये हुए है, उस products में क्या-क्या हम development कर सकते हैं, क्या-क्या उसमें improvement कर सकते हैं, अपने services को किस तरह से improve कर सकते हैं, इसी इन सारे चीजों को ध्यान दिया जाता है, ताकि हम अपने products की value बढ़ा सकें, अपनी brand की value बढ़ा सकें, propositions तो मैंने आपको पहले ही बताया, पिछले UCI model में, कि propos products हम consumer को दे रहे हैं, और जो services हम provide कर रहे हैं, वो कहां तक कारगर है, कितना effective है, customer experience कैसा, तो value propositions का मतलब है, कि जब तक हम इन चीजों के बारे में study नहीं करेंगे, कि हमारा product कितना चल रहा है, कितनी demand उसकी बढ़ रही है, services उसका कितना अच्छा चल रहा है, जो भी हम provide करा रहे हैं, क्या वो सही तरीके से काम कर रहा है, कि नहीं कर रहा है, तो जब वो सही तरीके से काम करेगा, तभी तो हम उसकी value को और बढ़ा सकेंगे, develop कर सकेंगे, अगला जो point है बच्चो, manage a customer life cycle, तो customer life cycle को manage करने के लिए, कितनी चाहीं चीज़े हैं बच्चों, पहला है कि reach, यानि कि customer तक हमें पहुचना होगा पहले, पहले customers को हमें पकड़ना होगा, उसके बाद उसे acquire करना होगा, अपने तरफ खिचना होगा, फिर उससे convergence करना होगा, बातचीत करना होगा, अपने चीज़ों को बारें बताना होगा, अगर वो हमारा product इस्तमाल कर रहा है, तो वो क्या उससे इस फायड है कि नहीं कैसा उसका experience है इस चीज़ों को जानना होगा और वो कितना हमारे company से कितने दिनों से retain है या हमारे पास retain है भी कि नहीं है और उसकी loyalty किस तरह टाइप की है तो यह आ जाता है आपका customer life cycle management system में तो इन सारी चीजों को ध्यान देते हुए हम customer के life cycle को manage करते हैं अगला जो है बच्चों वो secondary stage है मतलब जो भी हमने अभी आपको बताया कि हम customer की portfolio analysis करते हैं intimacy देखते हैं इन सारी चीजों को support कौन करता है जब हम customer को पकड़ के लेके आए उससे अपने पास return बरकरार रखे हैं new customer को अपने पास लेके आ रहे हैं तो बहु सारे चीजों को एक process से गुजरता है ताकि हमारा जो primary stage है customer को focus करने का वो हमारा successful हो जाए तो secondary stage जो है यह इसका supporting conditions है पहला है leadership and culture तो leadership and culture जो है बच्चों कोई भी company को run करने के लिए किसी भी business को run करने के लिए एक के leader की हमें ज़रुरत होती है तो leader क्या करता है कि manage करता है customers क अपने employees को manage करता है और new ideas create करता है अपने business को run करने के लिए ताकि जो उसके workers है employee है वो एक proper way में काम कर सके और जो customer उससे बने हुए है उसको manage करता है ताकि उसके requirement और need को पूरा कर सके return रख सके तो एक leader बहुत ही important role play करता है किसी भी business को आगे बढ़ाने में यहां आप दे table पर बैटके लोगों से discuss कर रहा है अपने college से और अपने executive से discussion हो रहा है यहां पर अगला पॉइंट है बच्चो data and information technology तो data information technology मतलब क्या यह जो भी हमने customer को acquire किया जो data हमारे पास मौजूद है वही होगा data data means क्या informations अब हम इसका इस्तमाल करेंगे information and technology का तो information and technology का इस्तमाल करके बहुत ही broad way में vast amount of data को manage किया जाता है study किया जाता है अगला जब पॉइंट है बच्चो people or employees तो people or employees क्या हो गया people जो है जो employees है जो company के employees है वो customer से interact होते हैं उसी तरीके से जिस तरीके से उसे CRM काम करना चाहता है या जिस तरीके से काम करवाना चाहता है तो employees क्या होंगे customer से interact करेंगे उसी तरीके से यह जो है इसमें employees कौन करेंगे sales team हो गया staff team हो गया customer service team हो गया स्टाफ हो प्रोडक्षिन Gregory स्टाफ हो गया डिलिवरी स्टाफ हो गया मैने फैक्टरिंग मैंने तुए जतने भी टीम सें कंप सर्थ के अंदर जो विर्क करते हैं एक पोड़क्ट को बनाने के लिए सारे वहिंति हिस फैसल यह जो घलागए जो प्रोसेस क्या है एक तरीका है जिससे हम प्रोसेस को बनाते हैं कंपनी जो किसी भी टास को कम्प्लीट करती है तो जिस हमारे पास मॉझूद है जो पॉड़ेक्स को हम से गुजरना होता है शबहसे पहले तो एनलश करना पड़ता है कि पॉर्डर्स का अनलाइज किये हम, कस्टमर को अनलाइज किये हैं, उसके बाद अपने पॉर्डर्स का हम डिजाइनिंग किये हैं, strategy बनाए कि किस तरह के products को हमें launch करना चाहिए किस तरह के market में कौन सा product को launch करना चाहिए तो इन सारे designing के बाद हमने products को manufacture किया products को manufacture करने के बाद हमें किस market में उतारना है उसमें उतारने के लिए हम distributor के पास गए distributor supplier के पास गया, supplier से स्वाबकीपर के पास गया, स्वाबकीपर से कंजूमर के पास आया, जितनी भी ये process से गुजरने के बाद product हमारे पास आता है, consumer के पास वही होता है process, तो secondary stage है बच्चों, ये supporting conditions भी इसको कहा जाता है, जो की value chain model में primary stage को support करता है, जिससे हम profit को gain करते हैं, customers, पहला इस्टेश में थो आमने कस्टमर को बना लिया कस्टमर को बनाने के बाद हम उसे profit को गेन करेंगे तो अगर आप से कहीं question आजाए जाए कि value chain model का main focus क्या है तो customers को acquire करना customer को retain रखना और इसका जो एम है internal and external factors of the organizations को integrate करके एक valuable product बनाना जो कि customer के लिए valuable हो और हमें उससे profit आ सके तो पहला stage क्या है customer तभी न उसके लिए हम valuable product को बनाएंगे दूसरा पहला stage क्या हो गया profit को gain करना तो इन दोनो stages को बना करने के लिए हम इसका help लेते हैं value chain model का जो कि totally CRM based model है तो इस सारे model को आप सारे points जो है बहुत ही अच्छे से समझ चुके होंगे सारे models मैंने बहुत ही detail में समझाया बच्चों एक-एक model जो है important है आपके examination point of view से किसी भी model से कोई भी question आ सकता है तो एकदम आप लोग ध्यान रखेगा QCI model में मैंने आपको बताया कि यह invent हुआ था 2002 में Starkey and Woodcock के दोरा और जो value chain model है बच्चों यह किया गया था फ्रांसिस बटल के दोरा 2004 में तो इन सारे जो development है इसको आप लोग याद रखिएगा और एकदम आप लोग को भूलना नहीं है IDIC model जो है papers नोजरस के दोरा किया गया था 1995 में तो development तो इससे भी questions आतके हैं कि किस मोडल को किस ने invent किया कब invent किया किसका main focus क्या है तो इन सारे points को आप लोग को एकदम ध्यान में रखना है I hope यह सारे points आपको समझ में आ गया होंगे बच्चों सारे models बहुत ही आसान है और बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको समझाया है आपके exam में कोई भी questions आ सकते हैं तो आप लोग को अच्छे से score करना है और अच्छा perform करना है Thank you for watching my video अगर इस वीडियो से जुड़ी कोई भी आपको doubt है तो आप मुझसे comment box या telegram channel पे पूछ सकते हैं जिसका link discussion box में दिया रहता है इन सबके आप notes बना लीजिए या हमारे PDF को follow कीजिए PDF आपको telegram channel पे मिल जाएगा जिसका link description box में रहता है मिलते हैं next video में तब तक के लिए जय हिंद